हेलो एंड वेलकम, आप देख रहे हैं KK Home Design. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग इस हाउस डिज़ाइन को पूरे डिटेल के साथ देखेंगे, जिसकी डायमेंशन है 10 बाय 30 फीट। दोस्तों काफ़ी छोटा सा साइज है, फिर भी मैंने अच्छे तरीके से घर को डिज़ाइन करने की कोशिश की है। हमारे एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था दोस्तों इस डिज़ाइन को बनाने के लिए, उसी की रिक्वायरमेंट के हिसाब से मैंने इस डिज़ाइन को तैयार किया है। अगर आप भी किसी तरह को डिज़ाइन बनवाना चाहते हैं तो इस वीडियो में कमेंट कर सकते हैं, जितना जल्दी हो सकता है मैं इस वीडियो को जरूर अपलोड करूंगा। एक जरूरी बात दोस्तों, कमेंट करने के बाद आप थोड़ा सा वेट कर लिया कीजिएगा, क्योंकि काफ़ी सारे कमेंट मेरे पास ऑलरेडी आ चुके हैं जिसे मैं वन बाय वन बना रहा हूँ। और दोस्तों हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और वीडियो पसंद आ रही होगी दोस्तों, वीडियो पसंद आएगी तो जरूर इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। दोस्तों यहाँ से आप किसी भी प्रोजेक्ट फाइल को डाउनलोड भी कर सकते हैं। अगर आप इस फाइल को डाउनलोड करना चाहते होंगे तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक को फॉलो करके आप इस प्रोजेक्ट फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे कि आपने दोस्तों एक्सटीरियर भी देख लिया, अब वीडियो को पॉज करके दोस्तों इस प्लान को अच्छे से देख लीजिए। इस प्लान को वॉक थ्रू के जरिए हम लोग पूरे घर को देखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों हम लोग यहाँ से घर के अंदर चलते हैं और इसका होल इंटीरियर भी देखते हैं। तो हम लोग मेन डोर से दोस्तों यहाँ पे घर के अंदर चलेंगे। घर के अंदर आते ही दोस्तों सबसे पहले आपको स्टेयर मिलेगा फर्स्ट फ्लोर पे जाने के लिए। तो अभी हम लोग फर्स्ट फ्लोर पे नहीं चलते हैं, बैक साइड की ओर जो है वो सब देख लेते हैं। मैंने दोस्तों यहाँ पे लैंडिंग के नीचे वॉशरूम को बनाया हुआ है। तो चलिए हम लोग वॉशरूम के अंदर चलते हैं और इसका होल इंटीरियर भी देखते हैं। ये वॉशरूम दोस्तों आपको लैंडिंग के नीचे मिल जाएगा, जहाँ पे आपको अच्छी खासी स्पेस मिल जाएगी। देन इस वॉशरूम में दोस्तों मैंने यहाँ पे विंडो भी ओपन किया हुआ है, जो कि मेरा डक्ट में ओपन है। तो आप यहाँ पे विंडो वेंटिलेशन वगैरह आसानी से कर सकते हैं। वॉशरूम की साइज भी दोस्तों यहाँ पे आपको अच्छी खासी मिल जाएगी। देन इस वॉशरूम से निकल के दोस्तों हम लोग बैक साइड की ओर चलते हैं। बैक साइड में दोस्तों यहाँ पे ग्राउंड फ्लोर में सिर्फ आपको लिविंग हॉल देखने को मिलेगा, जहाँ पे मैंने सोफा वगैरह फिट किया हुआ, टीवी यूनिट वगैरह लगाया हुआ है। देन इस लिविंग हॉल में दोस्तों आप विंडो वेंटिलेशन वगैरह आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पे कॉर्नर में डक्ट दिया हुआ है, जैसा कि आप देख रहे हो। मैंने यहाँ पे लॉन्ग साइज में विंडो भी ओपन किया हुआ है। तो ये डक्ट दोस्तों आपको ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर तक जाएगा। आप यहाँ पे विंडो वेंटिलेशन वगैरह आसानी से कर सकते हैं, जो कि मैंने ऑलरेडी किया हुआ है। देन ओवरऑल दोस्तों ये आपका डिज़ाइन लिविंग हॉल का, आई होप कि आपको पसंद आ रही होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आ रही होगी जरूर वीडियो को एक लाइक करते हुए चलिएगा। देन चलिए इस लिविंग हॉल से दोस्तों हम लोग फ्रंट की ओर चलते हैं, देन स्टेयर से होते हुए फर्स्ट फ्लोर पे चलेंगे। दोस्तों काफ़ी छोटा सा साइज है, 10 बाय 30 feet, it means 300 square feet. फिर भी मैंने काफ़ी खूबसूरत तरीके से इसे डिज़ाइन करने की कोशिश की है। आई होप कि आपको पसंद आ रही होगी।
तो जैसा कि आप देख रहे हो दोस्तों, हम लोग फर्स्ट फ्लोर पे आ चुके हैं। अब बैक साइड की ओर देख लेते हैं दोस्तों हम लोग को यहाँ पे क्या है। सबसे पहले हम लोग को यहाँ पे वॉशरूम मिल जाएगा दोस्तों, जैसा कि आपको ग्राउंड फ्लोर में मिला था सेम लोकेशन पे। ये आपका वॉशरूम दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे होंगे मैंने यहाँ पे विंडो ओपन किया हुआ, तो आप विंडो वगैरह ओपन कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पे हम लोगों का डक्ट है, तो आप आसानी से विंडो वगैरह ओपन कर सकते हैं। देन इस वॉशरूम के बैक साइड में दोस्तों यहाँ पे आपको किचन मिल जाएगा। तो चलिए किचन को भी देख लेते हैं। किचन का साइज़ काफ़ी छोटा है दोस्तों, बट मैंने फिर भी खूबसूरत तरीके से इसे डिज़ाइन किया हुआ है। इस किचन में भी आप विंडो वेंटिलेशन वगैरह कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हो सामने आपको विंडो देखने को मिलेगा, क्योंकि वहाँ पे डक्ट है दोस्तों, तो आप वहाँ पे विंडो वगैरह ओपन कर सकते हैं। तो इस किचन से निकल के दोस्तों हम लोग बैक साइड में एक बेडरूम है, इस बेडरूम को देख लेंगे। ये आपका बेडरूम दोस्तों इस हाउस डिज़ाइन का, जो कि काफ़ी यूनिक है, काफ़ी डिफरेंट है, काफ़ी खूबसूरत तरीके से मैंने इसे डिज़ाइन किया हुआ है। टीवी यूनिट भी फिट किया हुआ मैंने, जैसा कि आप देख रहे होंगे। मैंने बेड वगैरह भी, कबर्ड वगैरह भी काफ़ी अच्छे तरीके से अरेंज किया हुआ है। आई होप कि आपको पसंद आ रही होगी। देन इस बेडरूम से निकल के दोस्तों हम लोग फ्रंट की ओर चलते हैं, देन बालकनी से होते हुए घर के बाहर चलेंगे। छोटा सा स्पेस में, छोटा सा स्पेस में दोस्तों मैंने काफ़ी खूबसूरत तरीके से अरेंज किया हुआ है, ग्राउंड फ्लोर से लेकर फर्स्ट फ्लोर तक। यहाँ पे आपको स्टेयर भी मिल जाएगा दोस्तों सेकंड फ्लोर पे जाने के लिए या फिर टेरिस पे जाने के लिए। टेरिस पे ना जाकर दोस्तों हम लोग बालकनी की ओर से होते हुए बाहर चलते हैं। ये आपका फर्स्ट फ्लोर का बालकनी, ये आपका फर्स्ट फ्लोर का बालकनी दोस्तों। देन हम लोग यहाँ से सेकंड फ्लोर पे चलते हैं। ये आपका सेकंड फ्लोर का बालकनी या फिर ओपन टेरिस, बैक साइड में आपको ओपन टेरिस मिल जाएगा। देन फ्रंट की ओर मैंने बालकनी के तौर पे डिजाइन किया हुआ है। ये ओवरऑल डिजाइन आपको कैसा लग रहा है दोस्तों, प्लीज़ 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 कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आ रही होगी दोस्तों जरूर इस वीडियो का एक लाइक भी कर दीजिएगा। बैक साइड में आपको दोस्तों यहाँ पे टोटली ओपन टेरिस मिल जाएगा। देन फ्रंट की ओर मैंने कुछ इस तरीके से इसे डिजाइन किया हुआ है। स्टेयर से आते हुए आप सामने की ओर आएंगे तो आपको छोटा सा बालकनी के तौर पे स्पेस मिल जाएगा, जहाँ पे आप सामने आकर के अच्छी खासी अपने टाइम को स्पेंड कर सकते हैं।
टेन इंटू थर्टी का। तो आई होप दोस्तों ये आपको एक्सटीरियर व्यू पसंद आया होगा, ये एलिवेशन पसंद आया होगा, इंटीरियर व्यू पसंद आया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी जरूर इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।